हेलो एवरीवन, देखिए अब क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। देखो इसमें क्या कहता है, कहता है Vasudevan invested rupees sixty thousand at an interest rate of twelve percent per annum compounded half yearly. ठीक है, कंपाउंडेड हाफ ईयरली है। Then क्या कह रहा है, what amount would he get after six month. मतलब ये टाइम यहाँ पर दो दे दिए, एक तो सिक्स मंथ वाला दे दिया और एक वन ईयर वाला दे दिया, और है कहानी हाफ ईयरली वाली। तो यानी कि ये आपके पास दो क्वेश्चन बन गए एक तरह से। ठीक है, तो मैं इसका जो फर्स्ट पार्ट है वो यहाँ पर सोल्व करता हूँ और सेकंड इधर सोल्व करेंगे। देखो जो यहाँ प्रिंसिपल अमाउंट है वो है सिक्सटी थाउजेंड का, और जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो कितना है, ट्वेल्व परसेंट का है, और फर्स्ट पार्ट में जो वो टाइम दे रहा है वो कितना दे रहा है, सिक्स मंथ्स का दे रहा है। ठीक है, तो देखो आपको पता है जब भी मंथ दिया हो तो उसको ईयर बनाने के लिए हम क्या करते हैं, डिवाइड बाई ट्वेल्व करते हैं। तो कितना आ गया ये, वन बाई टू आ गया। ठीक है, वन बाई टू ईयर आ गया। अब हाफ ईयरली है तो हमें पता है रेट ऑफ इंटरेस्ट जो होता है इसको हम डिवाइड करते हैं, तो ये कितना आ गया, सिक्स परसेंट का आ गया। और जो ये जो टाइम दिया होता है इसको हम क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं टू से, तो यहाँ पर कितना आ गया, ये वन आ गया। क्या इतनी बात क्लियर है या नहीं है बताओ। पहले हमने मंथ को कन्वर्ट किया ईयर में, फिर जब जो भी आया उसके बाद हमने जब भी हाफ ईयरली दिया होता है तो मल्टीप्लाई बाई टू करना होता है, तो हाफ ईयरली दिया हुआ था तो हमने मल्टीप्लाई टू से किया तो ये आ गया। ठीक है, अब तो सिंपल है कंपाउंड अमाउंट, क्योंकि यहाँ पर उसने क्या बोला है, what amount would he get, तो हम अमाउंट ही निकाल लेंगे। ठीक है, तो यहाँ इंटरेस्ट रेट निकालने की जरूरत नहीं है, जो कि होता है आपके पास कंपाउंड अमाउंट माइनस प्रिंसिपल, वो जरूरत नहीं है क्योंकि इसने अमाउंट ही पूछा तो अमाउंट ही की ही बात करेंगे। यहाँ पर फॉर्मूला हमें पता है वन प्लस में आर बाई हंड्रेड और यहाँ पी होता है ब्रैकेट पे और ये टी आ गया। तो ये कितना हो गया देखो सिक्सटी थाउजेंड तो प्रिंसिपल हो गया, वन प्लस में अब रेट ऑफ इंटरेस्ट सिक्स रहेगा, हंड्रेड, और टाइम कितना हो गया यहाँ पर वन हो गया ये। ठीक है, तो देखो सिक्सटी, ये मैंने सब आपको कहानी बताई है कि हाफ ईयरली में मतलब क्या है, यहाँ वन क्यों आया। देखो सिंपल सी कहानी है, हाफ ईयरली में मतलब क्या होता है कि साल में आपको दो बार इंटरेस्ट की बात होनी है। ठीक है, तो यानी कि यहाँ पहले से ही सिक्स मंथ दिया हुआ था, यानी कि पहले से ही हाफ ईयर है। कितने हाफ ईयर है, एक ही हाफ ईयर है ना। अगर साल की बात होती तो दो हाफ ईयर होता है, अगर यहाँ वन ईयर होता जैसे अगले में दिया हुआ है तो मैं इसको मल्टीप्लाई टू करता तो यहाँ टू आ जाता, तो यानी कि वो कितने हो गए, एक साल में कितने हाफ ईयर होते हैं, दो हाफ ईयर। अब यहाँ सिक्स मंथ दिए हुए तो कितने हाफ ईयर हुए, वन हुए। ये कहानी होती है टू से मल्टीप्लाई करने की, और मैंने ये बात बहुत अच्छे से क्लियर की हुई है आपकी पहले। ठीक है, तो शुरू से पिछले क्वेश्चन देख लो एक बार, सब कुछ क्लियर हो जाना है। ठीक है, तो ये सिक्सटी थाउजेंड हो गया यहाँ पर, और यहाँ पर हम जब एलसीएम लेंगे तो ये हंड्रेड एलसीएम आएगा और यहाँ आ जाएगा हंड्रेड और यहाँ सिक्स आएगा, पावर तो वन ही है। तो ये देखो सिक्सटी थाउजेंड मल्टीप्लाई में one zero six by hundred आ जाएगा, पावर वन है तो एक ही बार लिखा ये, ये दो ज़ीरो से दो ज़ीरो, और यहाँ पर देखो ये सिक्स हंड्रेड है और मल्टीप्लाई बाय वन ज़ीरो सिक्स बचा तो सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, सिक्स वन ज़ा सिक्स, और ये दो जीरोज़ हो गई। तो ये रुपीज़ आ गया आपके पास अमाउंट, कौन से वाला आया है ये, फर्स्ट पार्ट में जो उसने पूछा था आफ्टर सिक्स मंथ वाला। तो एक तो ये answer हो गया इसमें सिक्सटी थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का। ठीक है, दूसरा हम यहाँ निकाल लेते हैं। देखो यहाँ पर निकाल लेते हैं दूसरा, देखो हम यहाँ पर करते हैं सेकंड पार्ट इसका, तो प्रिंसिपल भी सेम है, सब कुछ सेम है। तो कंपाउंड अमाउंट हमें जो निकालना है इसमें वो लेकिन किस तरीके से निकालना है, यहाँ टाइम चेंज है, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा लिख ही लेता हूँ। पी कितना है यहाँ पर देखो सिक्सटी थाउजेंड का है, और जो आपके पास रेट ऑफ इंटरेस्ट था वो ट्वेल्व परसेंट का था, तो हाफ ईयर में वो जाके ट्वेल्व बाई टू कितना रह जाना है, सिक्स परसेंट ही रह जाना है। टाइम यहाँ पर वन ईयर दिया हुआ था, तो इसका मतलब वन इंटू टू करेंगे तो ये टू आ गया, ठीक है। अब देखो कंपाउंड अमाउंट के लिए जो फॉर्मूला होता है वो आपको पता ही है, ठीक है, यही होता है। और प्रिंसिपल हो गया इसमें सिक्सटी थाउजेंड और यहाँ वन प्लस में सिक्स बाय में हंड्रेड और ये ऊपर आ गया टू, क्लियर। तो यहाँ पर भी ऐसे ही करेंगे, सिक्सटी थाउजेंड हो गया और यहाँ एलसीएम लेंगे तो यहाँ पर वन ज़ीरो सिक्स आ जाना है आपके पास। तो सिक्सटी थाउजेंड इंटू में वन ज़ीरो सिक्स अपॉन में हंड्रेड और दो बार है तो one zero six by hundred दो बार आ जाएगा, दो ज़ीरो ये दो ज़ीरो गई और दो ज़ीरो इन दो ज़ीरो से गई, ठीक है। तो यहाँ पर ये देखो वन जीरो सिक्स को जब सिक्स से करेंगे six six thirty six and six one the six and multiply में वन ज़ीरो सिक्स। तो जब सिक्स थर्टी सिक्स को आप वन जीरो सिक्स से करोगे तो आपके पास मल्टीप्लाई करने के बाद आएगा सिक्स सेवन फोर वन सिक्स, यानी कि sixty seven thousand four hundred sixteen rupees. Clear है इतनी बात, ठीक है। तो यहाँ पर ये कहानी आपके पास हाफ ईयरली की थी और यहाँ पर टाइम पीरियड सिक्स मंथ का था फर्स्ट पार्ट में और सेकंड पार्ट में था वन ईयर का। क्लियर है। तो इस तरीके से आपने समझना है ये कि कैसे हम क्वेश्चन को सोल्व कर रहे हैं हाफ ईयरली के अंदर। रेट को क्या कर रहे हैं हम, डिवाइड करते हैं और टाइम को मल्टीप्लाई करते हैं बाय टू। क्लियर है इतनी बात, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में कुछ मुश्किल कुछ नहीं था, बस दो पार्ट में डिवाइड किया हुआ था हाफ ईयरली का क्वेश्चन, क्योंकि टाइम अलग अलग था। क्लियर है, कर लोगे इस क्वेश्चन को? ओके जी, थैंक यू।